नमस्कार दोस्तों तो इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं गैप अप्स और गैप डाउन्स के बारे में, कैसे ये क्रिएट होते हैं और कैसे मार्केट में रिएक्ट करते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए, जैसा कि आपको पता है कि हर सैटरडे हम कोई ना कोई एक ऐसा वीडियो लेकर आते हैं जिसमें लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ मिले आपको, और यहाँ पे हम गैप अप्स और गैप डाउन्स को सीखने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि गैप अप्स और गैप डाउन जो होता है वो क्रिएट क्यों होता है और इसके बाद ये कैसा रिएक्ट करता है। देखिए, सपोज करिए कि कोई एक स्टॉक है और यहाँ से चल रहा है, फिर आप देखोगे कि एक लेवल्स के बाद अचानक स्टॉक में ये पूरा का पूरा गैप क्रिएट हो गया और वहां से ये ऊपर चला गया। सिमिलरली अगर ये नीचे आ रहा है या किसी लेवल्स पे है, अगर यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, इसके बाद अगर अगले दिन अगर आप देखते हो तो वहाँ से गैप क्रिएट होता है और उसके बाद स्टॉक डायरेक्टली नीचे चला जाता है। मतलब इस पूरे गैप में आपको कोई भी कैंडल या कोई भी मोमेंटम आपको देखने को नहीं मिलेगा अगर आप छोटे टाइम फ्रेम में देखते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं रीजंस क्या है जिसकी वजह से ये गैप्स क्रिएट होते हैं। देखिए, ये जो गैप्स होते हैं सिंपली सेंटीमेंट ड्रिवन होते हैं। सेंटीमेंट के बेसिस पे सबसे ज्यादा गैप्स क्रिएट होते हैं। अब सेंटीमेंट कैसा है, जैसे सपोज करो कि पूरा का पूरा मार्केट अभी गिर रहा है, तो अगर आपने जैसे अभी फ्राइडे की क्लोजिंग हुई और कोई एक अच्छी न्यूज़ आ जाती है कि मार्केट में या वॉर लाइक ये जो वॉर चल रहा है वो ख़त्म हो चुकी है, या कोई भी एक पॉजिटिव न्यूज़, तो आपको पता है मार्केट अभी डाउन साइड में, तो हमारी जो ओपनिंग होगी दोस्तों वो एक गैप अप ओपनिंग होगी। मतलब हम जहां पे क्लोज हुए थे वहां से 200, 300, 400 पॉइंट हो सकता है कि डायरेक्टली ऊपर हम ओपन हो। यहाँ पे अगर मान लो नॉर्मल अगर दिन रहता है तो वो ऐसे ऊपर की तरफ बढ़ेगा, लेकिन अगर एक सेंटीमेंट आ गया कि भाई अच्छा न्यूज़ है और वहाँ पे पूरे के पूरे मार्केट में वापस एक बाइंग देखने को मिलेगी, तो उसकी वजह से ये गैप्स क्रिएट होते हैं। सिमिलरली ये गैप्स दोस्तों स्टॉक में भी सेम थ्योरी अप्लाई होती है, लेकिन stocks में रीजन चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। हो सकता है अगर पॉजिटिव न्यूज़ की बात करें तो मान लेते हैं कि स्टॉक का रिजल्ट आया है आफ्टर मार्केट आवर, मार्केट बंद होने के बाद रिजल्ट आया है और रिजल्ट बहुत ही अच्छा है, तो ऑब्वियस है उसमें बाइंग आपको देखने को मिलती है। तो जो उसकी ओपनिंग होगी ऑलरेडी एक अच्छा खासा पॉजिटिव ओपनिंग देखने को मिलेगी और वहां पे आपको एक गैप क्रिएट होता हुआ दिखेगा। अगर वहीं मैं बात करूं उसके उल्टे कंडीशन के बारे में, तो उल्टे में अगर आप देखोगे कि अगर सपोज अगर कोई ख़राब न्यूज़ आ जाता है, कोई एक स्टॉक है यहाँ पे ट्रेड कर रहा है या फिर ऑलरेडी गिर रहा है या कहीं पे भी है, और ख़राब न्यूज़ में मतलब स्टॉक से रिलेटेड रिजल्ट ख़राब आया या सेंटीमेंट बेसिस पे उस पर कोई न्यूज़ आ गया जो कि स्टॉक के लिए ख़राब है, या फिर आप देखोगे कि किसी बड़ी एजेंसी ने उसे डाउनग्रेड किया है, या फिर कहीं पे उसके बिजनेस में इफेक्ट आया है, और या फिर वहाँ पे स्टॉक से रिलेटेड कोई एक स्कैम सामने आ गया, तो उस सिचुएशन में भी जो ओपनिंग होगी वहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग होगी। तो ये जो गैप्स बनते हैं इनको कैसे डील करना चाहिए यहाँ पे ये हम सीखने वाले हैं। जनरली जो ये गैप्स होते हैं दोस्तों ये हाईएस्ट लिक्विड जो stocks होते हैं उनमें ज़्यादातर देखने को मिलता है, या फिर इंडेक्स हाईएस्ट लिक्विड इंडेक्स हैं उनमें आपको ज़्यादातर देखने को मिलेगा। जैसे निफ्टी या फिर बैंक निफ्टी की बात करें तो हर दूसरे दिन आपको इन इंडेक्स में ये गैप देखने को मिलेगा।
बात करें गैप्स की टाइमिंग के बारे में तो देखिए जितना बड़े टाइम फ्रेम में आप इसको आइडेंटिफाई करोगे उतना ही पावरफुल होगा। सपोज करो कि वन डे में अगर आप फाइंड आउट कर रहे हो तो वन डे का जो गैप होगा वो ज़्यादा पावरफुल होगा as compare to one hour या फिर as compare to fifteen minute या फिर as compare to five minute. तो जितना बड़ा टाइम फ्रेम होगा उतना ही ज़्यादा ये वैलिड या फिर जितना ही ज़्यादा अगर आप देखोगे ये स्ट्रांग रहेगा ये गैप। तो आप ये पूरा सीक्वेंस आप समझ सकते हो। जनरली ये जो गैप होते हैं छोटे टाइम फ्रेम में ज़्यादा देखने को मिलते हैं, या फिर वन आवर या पंद्रह मिनट, वन डेज में भी देखने को मिलेगा, लेकिन उसके लिए एक बड़े इवेंट की रिक्वायरमेंट होती है कि स्टॉक में बहुत ही अच्छा कुछ पॉजिटिव आ गया तो उसकी वजह से स्टॉक अच्छा खासा आपको ऊपर खुलता हुआ दिखेगा। तो आपने एक चीज़ समझा कि ये जो गैप्स होते हैं प्योरली सेंटीमेंट ड्रिवन होते हैं कि अगर कुछ अच्छा सेंटीमेंट आया या कुछ खराब सेंटीमेंट आया तो उसकी वजह से गैप अप देखने को मिलेगा या फिर गैप डाउन देखने को मिलेगा। अब चलिए बात करते हैं कि इनसे डील कैसे करना है। देखिए यहाँ पे एक कॉमन ऑब्जर्वेशन है, आप इसको देखोगे कि मैक्सिमम टाइम जो ये गैप्स बनते हैं तो आप मोर देन 90 परसेंट टाइम अगर आप कह सकते हो इन जनरल कि ये जो गैप होते हैं ये फिल होते हैं। मतलब ये जो गैप बना है तो स्टॉक आएगा नीचे और इस पूरे गैप को फिल करेगा। दो कंडीशंस के बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पहला कंडीशन ये है कि मैक्सिमम टाइम ये गैप जो होंगे वो फिल होंगे, तो दैट मीन्स स्टॉक नीचे आएगा ही आएगा और वहाँ पे भले ही टाइम कुछ भी लग जाए लेकिन ज़्यादातर सिनेरियो यही रहता है कि गैप फिल होंगे। दूसरा कंडीशन ये है कि ये समटाइम्स ये जो गैप्स होते हैं वो एक डिमांड और सप्लाई जोन की तरह भी रिएक्ट करते हैं कि कभी-कभी ये डिमांड, लेकिन इसके जो चांसेस हैं डिमांड और सप्लाई जोन के बहुत ज़्यादा, इसमें अगर आप देखोगे तो आपको रेशियो अच्छा नहीं मिलेगा, एक्यूरेसी। बाकी इसको बाकी जो पैटर्न्स हैं या पैरामीटर्स हैं उसके साथ कंबाइन करके यूज़ करते हो देन इसका जो एक्यूरेसी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। बट इसकी जो पॉसिबिलिटी है कि more than 90 percent of time जो होता है ये जो गैप्स होते हैं ये फुलफिल होते ही हैं, ये फिल होते ही हैं। लेकिन ये डिमांड और सप्लाई की तरह काम करते हैं तो इसकी भी एक्यूरेसी ठीक ठाक है 50-60 परसेंट के आसपास। लेकिन बाकी अगर एनालिसिस को कंबाइन करते हो आप उसके साथ तो इसकी एक्यूरेसी और अच्छे से बढ़ जाती है। तो चलिए कुछ एक एग्जांपल देखते हैं जहां पे हम इसको समझने की कोशिश करते हैं और डिटेल में, और आपको कैसे डील करना। देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो हाईएस्ट वॉलेटाइल इंडेक्स होते हैं वहां पे ये ज़्यादा देखने को मिलता है। और ये आप निफ्टी का चार्ट देख रहे हो, निफ्टी फिफ्टी का, ये 15 मिनट का चार्ट है। और कल मैंने जब आपको वीडियो बनाकर दिया था, जब ड्यूरिंग द मार्केट ही एनालिसिस किया था, और मैंने आपको बताया था कि गैप डाउन ओपनिंग हुई है और गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद ये आप देखोगे कि एक मेजर गैप की फॉर्मेशन हुआ। हालांकि गैप को भी एक मोमेंटम कैंडल ही कंसीडर किया जाता है और यहाँ पे जो ये गैप डाउन है तो ऑब्वियस अब इसके बाद जैसी ओपनिंग हुई है स्टॉक नीचे गया है।
नीचे जाने के बाद अब आप समझो कि ये एक सप्लाई जोन की तरह काम करेगा और जैसे ही आप देखोगे कि ये नीचे जाने के बाद बाइंग आई वापस मार्केट में तो बाइंग आने के बाद ये पूरा का पूरा एक रीजन था जो एज अ सप्लाई जोन की तरह काम किया और वहाँ से स्टॉक ने रिजेक्शन लेना शुरू कर दिया। तो सिमिलरली अगर आप पीछे भी देखोगे इस तरह का तो इंडेक्स में ज़्यादा ये गैप्स मैंने आपको बताया है कि देखने को मिल जाएँगे एज कंपेयर टू स्टॉक, क्योंकि stocks में तो आपको सिंपल सी बात है कोई ना कोई सेंटिमेंट की रिक्वायरमेंट होगी तभी जाके वो आपको गैप अप या गैप डाउन देखने को मिलेगा। सिमिलर कंडीशन आप देख सकते हो, ये गैप डाउन ओपनिंग हुआ, इसके बाद वापस यहाँ पे स्टॉक गया और हालाँकि अब गैप डाउन के बाद अगर कुछ नीचे आता है तो वहाँ पे ये लगभग सप्लाई जोन की तरह रिएक्ट करेगा। वहीं अगर ये ऊपर जाता तो हो सकता है कि ये एक डिमांड जोन की तरह रिएक्ट करता है, ठीक है। तो मेजर कंडीशंस आप यहाँ पे देख सकते हो, ज़्यादातर ये इंडेक्स में आपको इजीली देखने को मिल जाएगा। अब जैसे आप देखोगे कि यहाँ एक बहुत ही बड़ा गैप की फॉर्मेशन हुआ, तो ये एक मेजर, अगर मान लो निफ्टी को ऊपर जाना है तो सबसे पहले एक हडल की तरह काम करेगा। अगर आप इस पूरे गैप को अगर मार्क करते हो तो आप देख सकते हो कि ये यहाँ से क्रिएट हुआ और लगभग लगभग ये पूरा का पूरा गैप आपको एज अ सप्लाई जोन की तरह रिएक्ट करता हुआ दिखेगा 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। और मल्टीपल टाइम आप देख सकते हो कि स्टॉक ने ये पूरा इंडेक्स है, इसने यहाँ से रिजेक्शन लिया यहाँ पे आप तो अगर इसको पूरा इसको ब्रेकआउट करता है तो नो डाउट एक मेजर हर्डल है जिसको अगर निफ्टी यहाँ पे पार कर लेता है तो अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिलेगा। तो ये जो पूरा हर्डल है हमारे हिसाब से भी ये सेवेंटीन थाउजेंड और ये सारा कुछ। बाकी निफ्टी के बारे में कंप्लीट डिटेल एनालिसिस लाइव में करेंगे, जो नौ पैंतालीस के आसपास जो लाइव होता है वहाँ पे इसको देखेंगे। तो इस कॉन्सेप्ट को यहाँ पे समझो। और बाकी अगर देखा जाए कुछ पर्टिकुलर स्टॉक जहाँ पे डिमांड और सप्लाई की तरह रिएक्ट किया है तो एक बहुत ही ज़्यादा डिस्कस होने वाला स्टॉक है। जी हाँ दोस्तों, मैं टाटा मोटर्स की बात कर रहा हूँ। डेली टाइम फ्रेम में जैसा मैंने आपको बताया कि जितना बड़ा टाइम फ्रेम रहेगा उतना ही ये पावरफुल, एटलीस्ट फर्स्ट टाइम में तो आपको ये पावरफुल देखने को मिलेगा, क्योंकि बार बार जब स्टॉक किसी भी लेवल को हिट करता है तो वहाँ पे जो पेंडिंग ऑर्डर्स होते हैं वो कंज्यूम होने लगते हैं और इसके बाद वो ब्रेक डाउन करके निकल जाता है। तो ये आप देख सकते हो डेली टाइम फ्रेम में एक गैप क्रिएट हुआ था और मैंने आपको बताया कि जितने बड़े टाइम फ्रेम में ये गैप बनेंगे उतना ही ज़्यादा ये पावरफुल होगा। तो आप देख सकते हो कि टाटा मोटर में दो बार यहाँ पे सपोर्ट लिया है और इसके बाद बेहतरीन एज अ डिमांड जोन की तरह काम किया है और वहाँ से अच्छा खासा ऊपर देखने को मिला। और वहीं आप देखोगे तीसरी चौथी बार यहाँ से लगातार गिर रहा था, फिर इसको पूरा का पूरा इनगल्फ कर गया और इसको ब्रेक डाउन करके नीचे आ गया। ठीक है, अब बात करें अगले कुछ और एग्जाम्पल्स की तो आप देखोगे और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप देख सकते हो। तो ये है दोस्तों एक अगला स्टॉक टीटीके प्रेस्टीज। तो यहाँ पे अगर आप देखते हो यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम में आपको देखने को मिलेगा। तो इस पूरे स्टॉक में आप देखो ये जो एरिया है जहाँ पे पूरा का पूरा एक गैप अप ओपनिंग ओपनिंग देखने को मिला था। तो ध्यान रखिए कि इस सिचुएशन में करना क्या है कि जब भी ऐसा गैप अप, बहुत बड़ा गैप अप ओपनिंग देखने को मिले तो सिंपल सी बात है वहाँ पे पार्टिसिपेट करने से आपको बचना है, क्योंकि मैक्सिमम टाइम वो गैप्स बहुत जल्दी फिल हो जाते हैं। फिल तो हमेशा आपको देखने को मिलेगा, लेकिन अगर बहुत बड़ा गैप अप ओपनिंग हुआ तो आप समझो कि सेंटीमेंट बहुत बड़ा है और चांसेस हैं कि वो गैप बहुत ही जल्दी वहाँ पे फिल हो जाए। तो उस चक्कर में आप ट्रैप भी हो सकते हो। तो जैसा कि देख सकते हो कि ये जो पूरा एरिया है, यहाँ पे एक गैप अप ओपनिंग हुआ, फिर सडन उसके तीन चार दिन बाद ही ये पूरे गैप को फिल करता है और यहाँ से अच्छा खासा रिएक्शन देखने को मिलता है। तो जब भी एक बड़ा गैप क्रिएट होता है तो आपको बचना चाहिए ऊपर कहीं पार्टिसिपेट करने से, और आप नीचे उसको अगर आप लेना चाहते हो, बाकी और सारे पैरामीटर्स को वहाँ पे इंक्लूड करते हो, तो एक अच्छा खासा जो डिमांड जोन या पावर पैटर्न्स को क्रिएट करके लिया जा सकता है। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि एक गैप अप हुआ, इसके बाद सपोर्ट लिया और यहाँ से अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला है। ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल आपको देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो अगला एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। सो ये है दोस्तों एग्जाम्पल हिंदुस्तान जिंक को देखते हैं यहाँ पे। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अभी का जो एक करंट सिनेरियो है उसमें आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देखो कि गैप डाउन ओपनिंग हुआ था और गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद यहाँ पे पूरा का पूरा आपने मार्क कर लिया। तो अगर आपने नीचे कहीं ले रखा है तो सिंपल सी बात है, ये आपका प्रॉफिट बुकिंग जोन होना चाहिए और ये सप्लाई जोन की तरह रिएक्ट किया है। अगर इस पूरे कैंडल को अगर आप मार्क करते हो तो यहाँ पे एक हल्का सा मैनिपुलेशन भी देखने को मिला है। तो ब्रेकआउट वगैरह पे तो ऑलरेडी हम ट्रेड नहीं करते हैं जब तक कंफर्मेशन नहीं मिलता है। तो तो यहाँ पे एग्जैक्टली एक सप्लाई जोन की तरह काम किया है, फिर सेलिंग यहाँ से स्ट्रांग देखने को मिला है। तो gap up and gap down में आपको कैसे डील करना है, मैंने आपको बताया कि जब भी एक बड़ा गैप अप होता है तो आप कोशिश ये करें कि हम अपने को पीक पे बाइंग नहीं करना है, या गैप डाउन होता है तो अगर आप शॉर्ट सेलर वगैरह है तो सिचुएशन के हिसाब से आप अपनी पोजीशन बना सकते हैं, बट हम शॉर्ट सेलिंग करते नहीं है। सिंपली जो प्राइस एक्शन से रिलेटेड जो स्विंग trades होते हैं या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट, उससे अच्छा खासा पैसा बनता है अपना। तो thank you so much for watching this video. जाते जाते वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं फिर आपसे लाइव सेशन में।